हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों, यहाँ पर खबर आ रही है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन की ओर से जुलाई अगस्त से लेकर सितंबर के बीच में एक नया भर्ती विज्ञापन देखने को मिल सकता है आपको। इसमें प्राइमरी की भी पोस्ट होगी, टीजीटी पीजीटी की पोस्ट होगी। इसके अलावा बहुत सारे पद ऐसे भी होंगे जो कि गैर शैक्षणिक नॉन टीचिंग पोस्ट हो सकती हैं। नॉन टीचिंग पोस्ट पर जो ग्रेजुएट एस्पिरेंट होते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। कुल पदों की संख्या का अनुमान बताया जा रहा है कि लगभग 12,000 पदों पर यह विज्ञापन जारी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि केवीएस और एनवीएस में अल्टरनेट ईयर पर भर्तियां जारी होती हैं। इसके पहले केवीएस और एनवीएस में जो वैकेंसी आई थी 2022 में आई थी, काफ़ी बड़ी वैकेंसी थी। और केवीएस में जो पीआरटी की वैकेंसी थी तो 2022 में बीएड और बीटीसी दोनों को मौका दिया गया था, लेकिन अब 2024 में केवीएस पीआरटी में जो वैकेंसी आएगी उसमें सिर्फ बीटीसी वाले ही आवेदन कर सकेंगे। बीटीसी का अन्य नाम भी हो सकता है, जैसे कि डीएलएड या फिर ऐसे ही समकक्ष। तो दोस्तों 2022 में जो वैकेंसी आई थी उसी के आधार पर अनुमान ये लगाया जा रहा है कि लगभग 12,000 के आसपास पद हो सकते हैं। फ्रेंड्स, आप सभी लोग जानते हैं कि केवीएस में जो वैकेंसी आती है इसमें ऑल ओवर इंडिया यानी कि भारत के सभी राज्यों से जो अभ्यर्थी होते हैं वो आवेदन करते हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन एक नॉन रेजिडेंशियल स्कूल है, नवोदय विद्यालय की तरह इसमें आवासीय सुविधाएं उपलब्ध नहीं करवाई जाती हैं, लेकिन फिर भी इसमें जो सुविधाएं मिलती हैं वो बहुत ही आकर्षक होती हैं। सैलरी भी काफ़ी अच्छी होती है। और हालांकि अगर आप इसमें चयनित होते हैं तो आपको अपने रिहाइश की व्यवस्था स्वयं करनी पड़ती है, लेकिन इसके लिए आपको एचआरए यानी कि जो हाउस रेंट अलाउंस होता है वो आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। केवीएस में जो चयन का आधार है, अगर आप टीजीटी में आवेदन कर रहे हैं तो चयन का आधार लिखित परीक्षा होता है, क्योंकि पीजीटी में लिखित परीक्षा, इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो सभी भर्तियों में किया जाता है। तो यहाँ पर तीन चरणों में ये भर्ती पूरी होती है नियमानुसार। कुछ पदों पर इंटरव्यू होता है, कुछ पदों पर इंटरव्यू नहीं होता है। जैसे कि ज़्यादातर जो पद होते हैं जो नॉन टीचिंग पोस्ट होते हैं उसमें इंटरव्यू नहीं होता है, पीजीटी में इंटरव्यू करवाया जाता है। तो भारत सरकार के नियमानुसार इसमें जो रिजर्व कैटेगरी के एस्पिरेंट होते हैं उनको रिजर्वेशन का लाभ भी मिलता है। महिलाओं के लिए ये बहुत ही आकर्षक नौकरी होती है, क्योंकि इसमें महिलाओं को उम्र सीमा में 10 साल की छूट मिलती है, तो ये बहुत गजब की छूट होती है। हालांकि एनवीएस में भी ये छूट प्रदान की जाती है। तो सभी शैक्षणिक जो पद होते हैं उस पर अगर महिलाएं आवेदन करती हैं तो उनको 10 वर्ष की छूट प्राप्त होती है। 2022 में प्राइमरी शिक्षक के लिए जो कुल पद आए थे उनकी संख्या 6414 थी। तो इस बार लगभग 5000 से लेकर 7000 के बीच में पद हो सकते हैं। और इस बार जो आवेदक होंगे केवल डीएलएड वाले होंगे, यानी कि फाइट पिछली भर्ती की अपेक्षा थोड़ी सी कम रहेगी।
पहले केंद्रीय विद्यालयों में प्री प्राइमरी सेक्शन नहीं हुआ करता था, यानी कि नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी वगैरह की पढ़ाई नहीं होती थी, तो इससे संबंधित टीचर्स भी नहीं रखे जाते थे। लेकिन 2022-23 से कुल 500 केवीएस में बाल वाटिका सेक्शन भी स्टार्ट किया गया है। तो फ्रेंड्स, बाल वाटिका सेक्शन में अभी तक जो भर्ती हुई है वो कॉन्ट्रैक्ट टीचर के लिए हुई है, मतलब अभी तक जो शिक्षक भर्तियां हुई हैं बाल वाटिका में वो कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर हुई हैं। लेकिन 2024 में बाल वाटिका के लिए अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया जा सकता है और इसकी संख्या लगभग 200 से 500 के बीच में हो सकती है। केवीएस में जो अन्य विज्ञापन आते हैं उसमें असिस्टेंट कमिश्नर का भी पोस्ट होता है। इसमें जो एक्सपीरियंस्ड एस्पिरेंट होते हैं ये उनके लिए होता है। इसके अलावा प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल के अलावा पीजीटी के भी पद होते हैं। पीजीटी में हिंदी, अंग्रेजी, भौतिकी, रसायन, गणित, जीव विज्ञान, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, कॉमर्स, कंप्यूटर साइंस, बायोटेक आदि के लिए पद होते हैं। 2022 में पीजीटी में कुल 1409 पदों पर विज्ञापन जारी किया गया था। टीजीटी में कौन-कौन से पोस्ट होती है तो टीजीटी हिंदी, अंग्रेजी, Sanskrit, social studies, math, science आदि पदों पर विज्ञापन जारी होता है। इसके अलावा बहुत सारे पद ऐसे भी होते हैं जो कि अनुभवी शिक्षकों के लिए यानी कि वर्क एक्सपीरियंसड टीचर के लिए जारी होता है। 2022 में टीजीटी में कुल लगभग 3176 पद थे। इस बार पदों की संख्या लगभग 4 से 5 हज़ार के आसपास हो सकती है। अगर आप केवल स्नातक हैं तब भी आपके लिए बहुत सारे पद होते हैं जो कि केवीएस में आते हैं, जैसे कि librarian, primary teacher music, finance officer, assistant engineer civil, assistant section officer, Hindi translator, senior secretariat assistant, junior secretariat assistant, stenographer grade 2। तो इसमें सामान्य स्नातक भी आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ये एक नॉन रेजिडेंशियल स्कूल है और नॉर्थ ईस्ट से भी इसमें वैकेंसी आती है। इस साल उम्मीद है कि नॉर्थ ईस्ट से भी वैकेंसी आ सकती है। फिलहाल आप लोग तैयारी में लग जाएं क्योंकि आपको जो है 2024 में कई सारी शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन देखने को मिलेंगे। उसमें डीएसएसबी भी शामिल है, केवीएस और एनवीएस के अलावा ईएमआरएस की भर्ती भी आपको देखने को मिलेगी और बिहार में शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जा रहा है। तो तीसरे चरण की जो परीक्षा है ये भी जून में करवा ली जाएगी और इसके बाद अगस्त में आपके चौथे चरण की जो परीक्षा होगी उसकी भी तैयारियां की जा रही हैं। तो जितने भी एस्पिरेंट यहाँ पर टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए यह एक शानदार अवसर है। ये जानकारी आपको मिल जाएगी हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर और website study with Gyan Prakash dot com पर भी ये लेख पढ़ने को आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और यूपीपीएससी की जून और जुलाई में होंगी कई प्रमुख भर्ती परीक्षाएं। अमर उजाला लिखता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अलावा उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग भी जून जुलाई में कई सारी बड़ी परीक्षाओं का आयोजन कर सकता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर फिलहाल ये संभावना जताई जा रही है, कंफर्म अभी कुछ भी नहीं क्योंकि अभी तक कोई भी ऑफिशियल डिक्लेरेंस नहीं आया है।
यहाँ पर ये जो खबर आप देख पा रहे हैं इसका आधार यही है कि जैसे कि पीसीएस की परीक्षा जो कि 17 मार्च को होनी थी, तो परीक्षा जब स्थगित की गई थी तो उसी समय यूपीपीएससी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था और नोटिफिकेशन में ये कहा गया था कि जुलाई में पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा करवाई जाएगी। इसके अलावा आरओ आरओ और अन्य कई सारी परीक्षाएं थी जो कि स्थगित हुई थी। आरओ आरओ की परीक्षा जो थी पेपर लीक के कारण स्थगित हुई थी, लेकिन अभी तक आयोग ने कोई डेट्स, कोई भी कैलेंडर जारी नहीं किया है। अखबार यहाँ पर यह अनुमान लगा रहा है कि जो रिजर्व डेट पुराने कैलेंडर में है उन्हीं डेट्स पर परीक्षाएं हो सकती हैं। वैसे फ्रेंड्स, इन तथ्यों पर ज़्यादा विश्वास नहीं किया जा सकता क्योंकि अभी आयोग की ओर से कोई भी स्पष्टता सामने नहीं आई है और बस जून आने ही वाला है, मात्र एक सप्ताह का समय बचा हुआ है, तो एक सप्ताह के बाद परीक्षा हो जाएगी। बहुत कम पॉसिबिलिटी इसमें दिखाई दे रही है। फिलहाल कई सारी परीक्षाएं हैं, R O R O, P C S, सहायक नगर नियोजक और इसके अलावा भी जैसे कि आप जानते ही हैं कि सहायक नगर नियोजन प्रारंभिक परीक्षा को लेकर अभी तक स्थिति जो है स्पष्ट नहीं है, लेकिन यहाँ पर कैलेंडर के मुताबिक जो रिजर्व डेट्स हैं उस पर अखबार कह रहा है कि परीक्षा हो सकती है। फिलहाल फ्रेंड्स, यहाँ पर जब तक कोई भी ऑफिशियल डिक्लेरेशन नहीं आ जाता है तब तक हम ये जो न्यूज़ है इस पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। हाँ, इतना मान के आप चलिए कि UPPCS, R O R O और अन्य प्रतियोगी परीक्षाएं ये आपकी अगस्त के बाद कभी भी हो सकती हैं। तो अपने लिए एक डेडलाइन तय करके अगर आप अपनी स्टडी को स्टार्ट करेंगे तो बेहतर रहेगा। और अगर परीक्षा सितंबर में नहीं होती है, अक्टूबर नवंबर में होती है, तो थोड़ा सा समय आपको अतिरिक्त मिलेगा जो कि आपके लिए और भी बेनिफिशियल हो सकता है। बहुत सारे अभ्यर्थी जो ये उनको खाली समय मिल रहा है उसका पूरा लाभ उठा रहे हैं, वो मेंस की तैयारी में लगे हुए हैं। तो आप लोग भी समय को ज़ाया ना करें और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अपने समय की कीमत को पहचानें और ये समय आपको दोबारा से नहीं मिलेगा। प्रतियोगिताएं हर साल या यूँ कहिए कि साल दर साल कठिन से कठिनतम होती चली जा रही हैं। और देश की 104 मशहूर हस्तियों ने किया है विज्ञापन दिशा निर्देशों का उल्लंघन। विज्ञापन नियामक ASCI ने 101 विज्ञापनों के खिलाफ कार्रवाई की तैयारी कर ली है। अभी तो आपको पता नहीं चला है कि इसमें कौन-कौन सी हस्तियां हैं, लेकिन कुछ पर्सनल केयर यानी कि व्यक्तिगत देखभाल के लिए कुछ उत्पाद के विज्ञापन जो है भ्रामक पाए गए हैं। इसके अलावा जो खाद्य पदार्थ हैं, पेय पदार्थ हैं, वैसे तो मार्केट से अगर आप चीज़ों को ना ही खाएं तो बेहतर है। होममेड जो चीज़ें होती हैं वही आपके लिए बेनिफिशियल होती हैं, लेकिन आजकल ट्रेंड चल चुका है कि जो कुछ भी है मार्केट से उठा लाओ और उसका उपयोग करो। इसका खामियाजा भी आपको भरना पड़ता है। अंततः आपको कई सारी गंभीर शारीरिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है।
और देखो आजकल क्या है कि पागलपन की भी हद है और कभी-कभी कुछ लोग साइको टाइप का व्यवहार करते हैं। ये खबर मैं यहाँ पर इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ कि जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि बेटा पैदा होगा या बेटी पैदा होगी, तो इस पर अगर बायोलॉजिकली देखा जाए तो कौन इसका निर्धारण करता है, तो इसलिए जिम्मेदार कौन होता है? तो जिम्मेदार तो पुरुष होता है। पुरुष के अंदर जो यक्स और वाई क्रोमोसोम होते हैं वही बेटा और बेटी पैदा करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। लेकिन यहाँ पर समाज में अभी भी ऐसे दरिंदे मौजूद हैं जो कि महिलाओं को जिम्मेदार ठहराते हैं। अब ये तो मतलब अमानवीयता की पराकाष्ठा है, इसे राक्षसपन ही कहा जाएगा कि आठ महीने, मतलब हुआ ये था कि पांच बेटियों के जन्म के बाद एक बार फिर जब उसकी पत्नी गर्भवती होती है तो उसने हंसुए से पेट फाड़ दिया, ये देखने के लिए कि पेट में क्या है। हालांकि महिला किसी तरह से बच गई, लेकिन जो गर्भस्थ शिशु था उसको इस दरिंदे ने मार डाला, क्योंकि पेट फट गया था तो उसने ऊपर नीचे किया होगा। और फिलहाल ये जो मामला निकल के आ रहा है ये बदायूं से है और मेरी रूह कांप रही है इस न्यूज़ को पढ़ते हुए भी। लेकिन मुझे लगा कि एक जागरूकता आप लोग भी फैला सकते हैं समाज में कि अगर किसी को बेटी पैदा होती है, किसी को बेटा पैदा होता है, तो इसका जिम्मेदार उसका पिता होता है, न कि माता होती है। तो बेटी बेटा के लिए किसी भी स्त्री को प्रताड़ित नहीं किया जाना चाहिए। ये बहुत ही ज़रूरी होता है कि इसके बारे में समाज में लोग जानें कि जिम्मेदार आखिर होता कौन है। एक्स और वाई क्रोमोसोम क्या होता है इसके बारे में लोगों को पता होना चाहिए। इस पर एक अलग से वीडियो बनाकर मैं आप लोगों को दूंगा। फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर मोहल्ला बदायूं का कोई मोहल्ला है नेकपुर, वहाँ के रहने वाले पन्ना लाल ने शादी के 22 साल बाद 19 सितंबर 2020 को यह वारदात अंजाम दिया था। पत्नी अनीता अब तक पांच बेटियों को जन्म दे चुकी थी और इसके बाद उसने देखने के लिए कि इस बार पेट में क्या है, उसने अपनी पत्नी का मतलब हंसुए से पेट फाड़ दिया। ये मतलब आप यहाँ पर देख सकते पन्ना लाल ने हंसिए से अनीता का पेट फाड़ दिया। फिलहाल ये बहुत ही अमानवीय घटना है। पन्ना लाल को जेल भेजने के बाद आरोप पत्र न्यायालय में दाखिल किया गया। महिला अपराध के विशेष न्यायाधीश त्वरित न्यायाधीश सौरभ सक्सेना ने बृहस्पतिवार को पन्नालाल को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। जरूरी ये है कि समाज में ये पता चलना चाहिए कि आखिर बेटा बेटी का जो बायोलॉजिकल रीज़न है क्या है, और अगर पिता जिम्मेदार है तो फिर माता को सज़ा क्यों मिलती है। फिलहाल ये थी आज की न्यूज़ अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा। और देखो फ्रेंड्स, समाज में जागरूकता फैलाना ये आपका भी धर्म है, कर्तव्य है, तो प्लीज़ लोगों को अवेयर करिए शिक्षा के बारे में, और अगर अगर ऐसी घटनाएं होती हैं तो उसके बारे में भी। धन्यवाद।